Hello my dear students, welcome to the session. बेटा सेवन जून को आपका नेट का एग्ज़ाम हुआ था। अब आपके आपके लिए कुछ मेमोरी बेस्ड बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। अच्छा, अगर हम पैटर्न की बात करें, इस बार ग्रुप थ्योरी के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आए हुए थे। मॉडर्न मॉडर्न अलजेब्रा का मतलब होता है group theory as well as ring theory. Comparatively ring के क्वेश्चंस कम थे, ग्रुप के ज़्यादा थे। तो जाहिर सी बात है नेक्स्ट टाइम बच्चा सोचेगा कि मैं ग्रुप थ्योरी बहुत अच्छे से करके जाता हूँ और शायद उस चक्कर में वो रिंग थ्योरी को थोड़ा कम कर दे। बट ऐसा नहीं होता है कि जो इस बार हुआ है वो नेक्स्ट टाइम भी हो, तो प्लीज़ वो पूरा अच्छे से करिएगा। हाँ, बिल्कुल माना जा रहा है और देखा भी जा रहा है कि इस बार रिंग के क्वेश्चन एक्सपेक्टेड जितने थे उतने नहीं आए। बाकी रियल एनालिसिस का पोर्शन बहुत शानदार था। एक क्वेश्चन इनफाइनाइट सीरीज़ का बहुत अच्छा दिया है, एक क्वेश्चन सीक्वेंसेस का इतना प्यारा दिया है कि कोई भी बच्चा कर सकता है, बिकॉज रियल एनालिसिस से सब लोग शुरू करते हैं। इसी तरीके से कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के क्वेश्चन बहुत अच्छे थे। लीनियर अलजेब्रा तो पूछिए ही मत, शानदार शानदार, बहुत शानदार। और लगभग सब कुछ थोड़ा थोड़ा आपके लिए लेके आए हैं। आज सिर्फ सिक्स क्वेश्चन का डिस्कशन होगा, ये आपका पार्ट वन है। जल्दी ही आपके पास पार्ट सेकंड, थर्ड, फोर्थ आएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, बट सारे ऑथेंटिक होंगे। अच्छा, मैं एक चीज़ पॉइंट आउट कर दूं बेटा, बच्चों ने बहुत शिकायत की है, लास्ट टाइम भी बोला गया था कि सर जो डिस्कशन होते हैं उसमें दो ऑप्शंस करेक्ट, दो ऑप्शंस इनकरेक्ट होते हैं, प्लीज़ थोड़ा ऑथेंटिक सा लेके आइएगा। तो बेटा जो सिक्सटीन सितंबर को लास्ट ईयर हुआ था उसमें भी जो क्वेश्चंस आपको कराए गए थे सारे ऑथेंटिक थे और उनके चारों ऑप्शंस करेक्ट थे। और जब बाद में पेपर लॉन्च हुआ, पेपर आया है मार्केट में, तब देखा बच्चों ने कि हाँ भाई इनके ऑप्शंस मैच कर रहे हैं सारे के सारे सेम ईयर। आज भी जो चारों ऑप्शंस हैं बहुत निरख परख के आपके सामने लाए गए हैं। आइए डिस्कशन शुरू करते हैं। हाँ जी, पहला क्वेश्चन बहुत शानदार और बहुत ही आसान। The number of real roots of this polynomial. देखो भाई, अब पॉलिनोमियल देखते ही काफ़ी कुछ हो सकता है। या तो आपको पॉलिनोमियल के रूट्स निकालने सच में आते हो, क्वाड्रेटिक तक सारे चैंपियन हैं, क्यूबिक में थोड़ी परेशानी होती है, तो ज़रा देखिए। देखो बेटा, एफ एक्स दिए हैं x cube plus three x minus two thousand twenty three, तो जो इसका डेरिवेटिव होगा, डेरिवेटिव वो क्या होगा मेरे बेटा, three x square plus three. हाँ जी, ये थ्री एक्स स्क्वायर तो फिर भी ज़ीरो हो सकता है, लेकिन जैसे इसमें थ्री ऐड हो गया तो कभी भी ज़ीरो नहीं होगा। तो this is strictly greater than zero for all x belongs to R. और आप लोगों को स्कूल में ही सिखा दिया गया था, अगर किसी फंक्शन का डेरिवेटिव स्ट्रिक्टली पॉजिटिव है तो बेटा वो फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा रियल लाइन में।
ठीक है, अगर ये फंक्शन स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होगा तो बेटा दो ऑप्शंस हो सकते हैं, मैं दोनों आपके सामने ड्रॉ कर रहा हूँ। या तो फंक्शन ऐसे जाएगा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग होके, या फंक्शन ऐसे चला जाएगा जैसे एक्सपोनेंशियल जाता है। दोनों फंक्शंस आपके स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, तो कोई ये ना समझे कि स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग फंक्शन है तो एक्स एक्सिस को कट कर ही देगा, नहीं, बट यहाँ करेगा। क्यों करेगा? बिकॉज ये एक थर्ड डिग्री का पोलिनोमियल है और आप सबको पता है in a polynomial with real coefficients the complex roots if occur then occur in pair. तो इसके पास अगर कॉम्प्लेक्स रूट्स होंगे तो पेयर में अकर करेंगे, मतलब इसके पास दो कॉम्प्लेक्स रूट्स हो सकते हैं, अल्फा प्लस आई बीटा और अल्फा माइनस आई बीटा। तो तीसरा तो रियल ही होगा ना बेटा, समझ में आ रहा है? तो ये कम से कम एक रियल रूट तो कैरी कर ही रहे हैं और यहाँ से आपको पता लग गया कि एग्जैक्टली एक ही बार कट कर सकता है अगर करेगा तो। सो यहाँ से आपको पता लगा कि इसके पास एग्जैक्टली वन रियल रूट है। तो बेटा ये ट्रू है। Let me let me complete, that is f can have at most one real root, but at the same time degree of fx is 3, so that is f has, हाँ जी आप समझ, सही समझ गए, f has at least one real root. तो बेटा यहाँ से कह रहे हैं एट मोस्ट वन, वहाँ से कह रहे हैं एटलीस्ट वन, दोनों को कंबाइन करके क्या है एग्जैक्टली वन। बहुत आसान क्वेश्चन था, बच्चे करके आए हैं, जिन्होंने पढ़ा है अच्छे से वो करके आए होंगे। अच्छा जी, नेक्स्ट थिंग, ये देखिए इनफाइनाइट सीरीज का कितना प्यारा क्वेश्चन है भाई, देख देख के दिल निहाल होता जा रहा है कि इतना अच्छा क्वेश्चन भी आया एग्जाम में। बेटा ये सीरीज है, पूछ रहे हैं डाइवर्जेंट है, कन्वर्जेंट है, कंडीशनली कन्वर्जेंट है, एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट है। जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड, अभी एग्जामिन कर लेंगे अलग अलग टेस्ट लगा के। बेटा अगर, अगर जो डाइवर्जेंट सीरीज हो गई फिर तो टेंशन ही नहीं है कोई, बट अगर वो कन्वर्जेंट है तो भी आपको कंडीशनली कन्वर्जेंट के लिए जाना पड़ेगा, बिकॉज कंडीशनली मतलब सी ऑप्शन में बी ऑप्शन इन्वॉल्व है, है ना, आप समझ रहे हैं। खाली ये नहीं एग्जामिन करना है आपको, कंडीशनल कन्वर्जेंस यानी इसका मॉड भी एग्जामिन करना पड़ेगा। आइए ज़रा इंटेलिजेंटली ये क्वेश्चन करते हैं। बेटा सबसे पहले let this series be equal to summation minus one power n under root में n plus one minus root n। हाँ जी, जब इसको रैशनलाइज करोगे मेरे बेटा, मैं अलग से करके बता देता हूँ, या चलिए यहीं कर लेते हैं। तो बेटा ये बन जाता root n plus one minus root n multiplied with root n plus one plus root n divided by root n plus one plus root n। हाँ जी मेरे बेटा, ये बन गया आपका series minus one power n. Numerator अगर आप देखोगे तो n plus one minus n and denominator में you have n plus one plus root n, so that mean ये तो वन ही हो गया आपका, तो ये, ये बन गया। तो इसको इक्वल करके आप क्या लिख सकते हो बेटा, अब आपके सामने बेटा, अब जिन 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 स्टूडेंट्स ने लिबनिट्स रूल पढ़ा है या लिबनिट्स टेस्ट पढ़ा है, ऑल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट भी कहते हैं जिसको, बेटा बच्चा बच्चा ग्रेजुएशन का बच्चा भी कर लेगा इसको आराम से। आप तो खैर नेट और गेट करने वाले हैं। देखिए ज़रा, तो इसको मान लीजिए आप summation minus one power n U n से, ध्यान से देखिएगा। अब इसका कन्वर्जेंस और इसका डाइवर्जेंस कैसे कैसे एग्जामिन होगा, अल्टरनेटिंग सीरीज टेस्ट से एग्जामिन होगा मेरे बेटा। आइए ज़रा, हाँ जी। Also what is limit n goes to infinity of un? This is same as limit n goes to infinity of 1 by root n plus 1 plus root n। हाँ जी, ये 1 by infinity type हो गया, वो तो ज़ीरो है। n डिक्रीजिंग कैसे आएगा मेरे बेटा, n में और n प्लस वन में क्या रिलेशन होता है, लेस। रूट एन में और रूट एन प्लस वन में क्या रिलेशन होगा, लेस। बस आप बाकी चीज़ समझ गए, तो डिक्रीजिंग भी आ जाएगा यहाँ से, बड़े आराम से आप डिक्रीजिंग भी कर सकते हैं। हाँ जी, इधर लिमिट यू एन ज़ीरो है, उधर सीक्वेंस यू एन डिक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है, so that means by Leibniz test summation minus one power n U n is convergent. हाँ हाँ, अब ज़रा रुक जाओ, ज़रा रुक जाओ। देखो मेरे बच्चे, हर बड़े आराम से हो जाएगा बेटा। ये अभी कन्वर्जेंट है, यानी ये जो सीरीज है कन्वर्जेंट है, तो डाइवर्जेंट वाला तो गया, लेकिन अभी बी के साथ साथ सी ऑप्शन भी खुला हुआ है और डी भी खुला हुआ है, क्या पता वो एब्सोल्युटली कन्वर्ज कर जाए, है ना। तब तो फिर फिर तो सारी सारे ऑप्शंस हटा के यही लिखना पड़ेगा। तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग है, ये उससे कम है, ये उससे कम है, तो अभी मार्क नहीं कर सकते राइट किसी को भी, आपको फर्दर आगे जाना पड़ेगा। तो बेटा इसका मॉड एग्जामिन किया जा रहा है, इतना आप देख लीजिए सॉल्यूशन आपके सामने। डिक्रीजिंग के लिए आपको यूएन और यूएन प्लस वन को लेस ग्रेटर दिखाना है। ये अगला क्वेश्चन है, देखो बेटा पहले मैं अलग से करके बता देता हूँ। यू एन था आपका one by root n plus one plus root n, तो मेरे बेटा यू एन प्लस वन क्या होगा, one by root n plus two plus root n. U n decreasing होना चाहिए, तो U n is greater than U n plus one provided, ऐसे करके कर लीजिएगा, ठीक है। आराम से, बड़े आराम से आ जाएगा, आप कंपेयर कर सकते हैं, बहुत आराम से आ जाएगा। यहाँ एन प्लस वन आएगा। मैं यही कह रहा था कि इसको बच्चा बच्चा कर सकते हैं, आराम से हो जाएगा, घबराइए नहीं। तो अभी हम लोगों ने कन्वर्जेंट तो एग्जामिन कर लिया मेरे बेटा, अब करेंगे हम एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस एग्जामिन, एब्सोल्यूट कन्वर्जेंस। तो बेटा ये पूरा जा रहा है अब आपके सामने से, ओके। हाँ जी, ज़रा बताइए what is summation mod n मेरे बेटा, मॉड ए एन लिया तो ये आया वन बाय रूट में n plus one plus root n. ओहो, यहाँ याद आना चाहिए बच्चे को लिमिट कंपैरिजन टेस्ट, सही सुना आपने, लिमिट कंपैरिजन टेस्ट। हाँ जी, ये आपका मॉड एन सामने है। अगर आप डिफाइन करेंगे b n equal to one by root n, तो क्या मिलेगा? What is limit n goes to infinity of mod n by b n? बेटा ऐसे ही देख लो, ये रूट एन से रूट एन तो कैंसिल हो ही जाएगा। इसके बाद आपका ये बचेगा, यानी वन बाय रूट टू बच जाएगा, सॉरी वन बाय यहाँ से वन और वहाँ से one root two, yes, that is not equal to zero and not equal to infinity. अगर आपने लिमिट कंपैरिजन टेस्ट पढ़ा है तो बेटा ये रेशो आपका ज़ीरो भी नहीं है, इन्फिनिटी भी नहीं है। बाय लिमिट कंपैरिजन टेस्ट दोनों का behaviour same. What can you say about the behaviour of series B N? ओहो, ये तो डाइवर्जेंट है, दिस इज डाइवर्जेंट। अगर ये सीरीज डाइवर्जेंट है तो मॉड ए एन भी डाइवर्जेंट है, यानी ए एन कंडीशनली कन्वर्जेंट हुआ। तो this is the best option. तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, कुछ बच्चों ने गड़बड़ कर दिया, कर दिया गड़बड़। उनको तो एनालिसिस से वैसे ही बहुत डर लगता है बच्चों को। Nice question this. Next, हाँ जी, शानदार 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 क्वेश्चन, बहुत अच्छा बहुत अच्छा और बहुत ही अच्छा, गजब जिसको कहते हैं। पी टेन से पी टेन एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन दिया हुआ है, डिफरेंशियल ऑपरेटर जिसको बोला जाएगा। बेटा यहाँ पे matrix, matrix of a linear transformation में डील करेंगे। बीटा आपका स्टैंडर्ड बेसिस ले लीजिए पी टेन का, one x x square up to x power ten. तो जैसे ही आप टी ऑफ वन निकालोगे, टी ऑफ एक्स निकालोगे, derivative T of x square निकालोगे, अगर आपने मैट्रिक्स कभी भी पढ़ा है तो टी ऑफ एक्स टेन निकालोगे तो मज़ा आ जाएगा। टी ऑफ वन ज़ीरो, ये वन, ये टू एक्स मेरे बेटा, और ये टेन एक्स पावर नाइन रह जाएगा डेरिवेटिव ओके। तो zero can be written as zero one zero x zero x square, आप समझ गए, up to zero x ten. इसी तरीके से one can be written as one one zero x zero x square up to zero x ten. हाँ जी, यहाँ आएगा ज़ीरो, इधर आएगा टू, इधर ज़ीरो। यू नो मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ बेटा, मैट्रिक्स बनाना है, जो स्केलर्स आपको दिख रहे हैं उनका ट्रांसपोज लेके बाहर निकाल लीजिए और देखिए यहाँ, तो what is matrix of T with respect to the basis beta. हाँ जी, टेन क्रॉस टेन मैट्रिक्स बनेगा, कोई बात नहीं। उसमें जो पहला आपका कॉलम है वो ये है कॉलम, तो this will be zero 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 dot dot dot, last में भी ज़ीरो। हाँ जी, दूसरा कॉलम ये वन ज़ीरो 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 करके आएगा, one zero zero dot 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 zero, ठीक है जी। तीसरे वाले में ज़ीरो टू ज़ीरो आ रहा है, ज़ीरो टू ज़ीरो, तो this will be zero two zero dot dot dot. हाँ जी, फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन आप समझ गए, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव थ्री एक्स स्क्वायर, तो नेक्स्ट जो आएगा बेटा वो ये आएगा।
और बिल्कुल ही लास्ट वाला कॉलम अगर आपको लिखना है तो एक्स नाइन के साथ, एक्स नाइन के साथ, यानी दिस विल बिकम बिल्कुल लास्ट में zero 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 dot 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 और लास्ट में ज़ीरो। हाँ जी, अब ज़रा ध्यान से देखिए, ये बेटा ये टेन क्रॉस टेन मैट्रिक्स है, सही सुना आपने, टेन क्रॉस टेन मैट्रिक्स है बेटा। ये इसका डायगोनल है, ये डायगोनल है, और सुपर डायगोनल जो है उसमें one two three up to ten है। हाँ जी आ जाओ। Yes, because it is a diagonal matrix with with main diagonal entry zero, तो जो डायगोनल मैट्रिक्स की मेन डायगोनल एंट्रीज होती हैं वही तो आइजन वैल्यूज होती हैं, तो इसकी तो सारी आइजन वैल्यू ज़ीरो हैं, सारी आइजन वैल्यू ज़ीरो है तो उनका सम यानी कि ट्रेस ज़ीरो होगा, सारी आइजन वैल्यू ज़ीरो है यानी कि मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट वो भी ज़ीरो होगा, प्रोडक्ट ऑफ आइजन वैल्यूज होता है। तो बेटा ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है। अब सर रैंक कैसे निकालें, मैट्रिक्स छोटा कर लीजिए, मान लीजिए थ्री क्रॉस थ्री होता है, पी थ्री से पी थ्री होता है, पी टू से पी टू होता, तो क्या बनता, जब ये मैट्रिक्स थ्री क्रॉस थ्री होता तो बेटा इसका रैंक जो है वो टू आया, दिख रहा है आपको। और बढ़ाओ, पी थ्री से पी थ्री ले लो तो ये बन जाएगा zero one zero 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 zero, okay zero zero three and this is zero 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 zero. अब आप ही बताओ ज़रा रैंक कितना, अब तीन आ रहा है तो जितना ऑर्डर का मैट्रिक्स है उसे एक कम। ये हाँ, this is not ten cross ten, I am sorry, this is eleven cross eleven. कैसे sir, I am sorry, video गया नहीं पहले ही हो गया। देखो बेटा, जब आपने बीटा लिया था तो उसमें कितने मेंबर्स थे, वन एक्स, वैसे भी इसका डायमेंशन, ये जो मैट्रिक्स बनता है उसका ऑर्डर तो डायमेंशन के बराबर है, dimension of P ten is eleven, N plus one eleven, तो ये one x x square up to x ten, तो टोटल यहाँ पे आपके ग्यारह वेक्टर्स हैं, ग्यारह, तो इलेवन क्रॉस इलेवन का मैट्रिक्स बनेगा। हाँ जी, हम बात कर रहे थे रैंक की, तो बेटा इसमें जिस तरह रैंक चार माइनस एक तीन हो गया, उसी तरह यहाँ रैंक इलेवन माइनस वन यानी टेन आएगा ऑब्वियसली। तो पहला पार्ट भी करेक्ट है। ये तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन था भाई, देख के सुन के ही मन खुश हो गया इसको, और मैक्सिमम बच्चों ने की है। नेक्स्ट थिंग, हाँ जी, again linear algebra wins the battle, सही सुना आपने, कमाल ही कर दिया इस बार लीनियर ने तो। A be a real five cross five matrix with diagonal blocks. कुछ बच्चे ब्लॉक ब्लॉक मैट्रिक्स नहीं पढ़ते हैं। देखो बेटा, आगे जाके क्वाड्रेटिक फॉर्म पढ़ना है, आगे जाके जॉर्डन कैनोनिकल फॉर्म, उसमें तो ब्लॉक के बिना काम होगा ही नहीं, और क्वेश्चन तो हर बार आ ही रहा है। जॉर्डन कैनोनिकल फॉर्म वो नेट में भी आता है, गेट में भी आता है, नेट में तो आता ही आता है। आइए ज़रा ब्लॉक बनाते हैं। ब्लॉक का क्या मीनिंग है बेटा, फाइव क्रॉस फाइव का मैट्रिक्स बन रहा है, ब्लॉक ऐसा हो सकता है बी जीरो जीरो सी, अब बोल दिया डायगोनल के ब्लॉक्स हैं, या फिर ये भी चल जाएगा।
बट डायगोनल का ब्लॉक मतलब या तो ऐसे लेना है या ऐसे लेना है, लोअर वाला भी चल जाएगा, मतलब कोई एक चीज़ जीरो है तो इट्स लाइक डायगोनल मैट्रिक्स और अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स और लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, कोई बात नहीं, चलिए let it be diagonal matrix because properties वगैरह तो सेम ही होती है। मान लो A is given by E one zero E, आप समझ गए बात कि क्या बनेगा, और यहाँ E one E zero E zero, यही बोल रहे थे ना, बिल्कुल यही बोल रहे हैं बेटा। यहाँ और यहाँ क्या बचा, यहाँ पे यू नो तीन कंप्लीट करना पड़ेगा, तो जीरो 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 ले लो भाई। सो ये बन गया आपका फाइव क्रॉस फाइव बढ़िया सा मैट्रिक्स। अच्छा ये बन तो गया ये फाइव क्रॉस फाइव मैट्रिक्स, बट ये अगर ध्यान से देखोगे तो तो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है, है ना, अपर ट्रायंगुलर और इसकी मेन डायगोनल एंट्रीज आप देख ही पा रहे हैं, ये रही इसकी मेन डायगोनल एंट्रीज। ये तो सारा का सारा ये वाला पोर्शन तो जीरो ही हो गया, अपर ट्रायंगुलर है ही, तो जो इसका आइजन वैल्यू आएगा या जो इसका कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल आएगा बेटा, ये मेन डायगोनल से उठा लीजिए, this is x minus e raise to power five, यानी e is the only eigen value with multiplicity five. ओहो, पहला ऑप्शन तो कमाल हो गया भाई, बच्चों का दिल खुश, बट बाकी में थोड़ा परेशानी है। डायगोनाइजेबिलिटी कैसे आती है, आप सभी लोग मैक्सिमम बच्चे आधा आधा पढ़ के जाते हैं और फिर वहाँ डायगोनाइजेबिलिटी के लिए you have seven eight nine ten अलग अलग डेफिनेशन हैं। आप मिनिमल पॉलिनोमियल के थ्रू चले जाओ भैया, मिनिमल पॉलिनोमियल के थ्रू बेटा अगर ये कैरेक्टरिस्टिक पॉलिनोमियल है तो इसका minimal polynomial p x minimal वो क्या क्या हो सकता है, वो ये हो सकता है, या तो x माइनस ई होगा, या फिर x माइनस ई का स्क्वायर होगा, या फिर x माइनस ई का क्यूब होगा। नाउ लेट मी सी क्या होगा क्या नहीं होगा। उसके पहले मिनिमल पॉलिनोमियल का यूज कैसे किया जा सकता है डायगोनाइजेबिलिटी बताने के लिए। A matrix is diagonalizable if and only if the minimal polynomial has no repeated roots. सही सुना, मिनिमल पॉलिनोमियल के पास सारे के सारे रूट्स डिस्टिंक्ट होने चाहिए, कोई रूट रिपीट नहीं करना चाहिए, यानी डायगोनाइजेबल होने के लिए ये ये नहीं सिर्फ ये होना चाहिए। नाउ लेट अस सी क्या इसका minimal polynomial x minus e के बराबर है। अगर इस मैट्रिक्स का minimal polynomial x minus e के बराबर है तो भैया P of A should be zero. This implies A minus E I should be zero. This implies A should be E times I. Is it E times I? No, not at all. यहाँ देखिए ना, ये आइडेंटिटी के तो लक्षण नहीं है, तो बेटा ये तो गलत हो गया जी, ये गलत हो गया, यानी सिर्फ इतना पता लगा कि minimal polynomial x minus e नहीं है। अब आप ही बताइए, अगर minimal polynomial x minus e नहीं है तो क्या होगा, या तो x माइनस ई का होल स्क्वायर होगा, या होल क्यूब होगा, या होल पावर फोर होगा, वो क्या होगा हमारी गोली। इतना तो पता लग गया ना, मिनिमल पॉलिनोमियल के पास रिपीटेड रूट्स हैं। जब कभी भी मिनिमल पॉलिनोमियल के पास रिपीटेड रूट्स आएंगे तो मैट्रिक्स डायगोनाइजेबल नहीं होगा भैया, तो ए इज नॉट डायगोनाइजेबल भी करेक्ट है। बढ़िया, नेक्स्ट थिंग, अब ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी में आइए।
जी एम कैसे निकालते हैं? आप सबके पास रैंक नलिटी थ्योरम है, बहुत बढ़िया। What is rank nullity theorem? Rank of a matrix plus nullity of that matrix is equal to order of the matrix या नंबर ऑफ कॉलम्स, जब स्क्वायर नहीं होगा तो। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन में भी ऐसे ही है। अब यहाँ प्रेजेंट में आइए, ये तो स्क्वायर मैट्रिक्स है तो नंबर ऑफ कॉलम्स तो फाइव ही आएगा। अब आपको निकालना है ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिसिटी। देखो भाई, what is geometric multiplicity with respect to lambda equal to five. Now this along with, मतलब ये हो गया आपका डायमेंशन है, डायमेंशन किसका dimension, you know, so dimension of null space of A minus lambda I, that is A minus E I. क्या होता है मेरे बेटा, number of columns five minus rank, rank A minus five I, हाँ जी sorry A minus E I. तो मेरे प्यारे प्यारे राज दुलारे बेटा, दिस इज फाइव माइनस, अभी रैंक देख लेते हैं इसका, कोई और तो आके करेगा नहीं, आप और हम ही कर डालते हैं। ए में से आइडेंटिटी, ई टाइम्स आइडेंटिटी निकालना है, तो this will be zero one zero zero zero, बढ़िया, ज़ीरो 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 ज़ीरो, अच्छा जी, ज़ीरो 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 वन, लास्ट में ई वन ई, ओके ई भी आएगा, ठीक है। और second last zero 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 and finally, ठीक है भाई, यहाँ थोड़ा मार्क लगाना मुश्किल है, यूँ वन सेकेंड, मैं इधर लिख रहा हूँ हल्का सा, सॉरी, यहाँ ले लीजिए, ठीक है, वो उधर लिख दिया। बेटा इस मैट्रिक्स का रैंक आप लोग देख पा रहे हैं, ये एंट्री, हाँ जी, ये एंट्री, ये एंट्री, वो तो उसका मल्टीपल ही है बेटा, इसका तो रैंक टू आ रहा है, so this is five minus two, five minus two, मतलब इसके पास, हमारे पास इस मैट्रिक्स में दो कॉलम्स ही हैं जो इंडिपेंडेंट है, जैसे भी आप रैंक वगैरह निकालते हैं। लास्ट वाला शायद नज़र नहीं आ रहा, तो it it is zero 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 last में जिनको नज़र नहीं आ रहा है, आराम से हो जाएगा यार, कोई बात नहीं, आप कर लेना। तो बेटा ये थर्ड ऑप्शन करेक्ट है, third option is correct. I hope this is very very clear to all of you. ये ए माइनस ई आई अलग से निकाल लीजिए उसका रैंक, मैं रिपीट कर रहा हूँ, लास्ट वाला जो रो है ये ज़ीरो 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 आएगा, आएगा, ओके। चलिए, हाँ जी, ये गलत हो गई, तो बेटा इसको कहते हैं क्लैरिटी के साथ सॉल्यूशन करना। Next thing, it was question number four.
वो है फिफ्थ है, हाँ फोर्थ है। चलो भाई next number five, again a master class. भाई इस बार का तो रियल एनालिसिस ही गजब आया। ये आपका फंक्शन है, वो कह रहे हैं restriction of f is continuous on which of the following sets. हाँ जी, सबसे पहले ये फंक्शन अपने आप में, अपने आप में कॉन्टिन्यूअस नहीं है। क्यों? जीरो पे जीरो दिया हुआ है और जीरो पे उस बेचारे का limit, left hand limit right limit exist नहीं करता, साइन वन बाई एक्स टाइप। तो बेटा साइन वन बाई एक्स का बिकॉज लिमिट नहीं एग्जिस्ट करता जीरो पे, तो जीरो पे यहाँ कुछ भी डिफाइन करते रहिए, वो जीरो पे कभी भी कॉन्टिन्यूस नहीं होगा, कभी भी कॉन्टिन्यूस नहीं होगा, नहीं होगा। ओके, अब आइए ज़रा इधर ध्यान से देखना। अब, अब, अब वो कह रहा है कि रेस्ट्रिक्ट कर दो, अभी पूरे रियल लाइन पे फंक्शन दिया हुआ है, अब रेस्ट्रिक्शन के लिए पूछ, पूछ रहे हो बेटा। अगर माइनस वन वन पे ये फंक्शन कॉन्टिन्यूस है तो जीरो पे भी होना चाहिए। अब जीरो के लेफ्ट में जीरो के राइट में तो ये एंड यू नो उसका जीरो पे लिमिट नहीं एग्जिस्ट करता तो, तो बकवास है। ओपन जीरो वन, अरे हमारे तो प्रॉब्लम ही जीरो थी यार। अब ओपन जीरो वन का मतलब है ये वाला पार्ट तो आपको देखना ही नहीं, ये तो बहुत अच्छा है, इसको सिर्फ प्रॉब्लम जो होगी एग्जिस्ट करने के लिए वो जीरो पे ही तो होगी। तो जीरो को छोड़ के everywhere the function is continuous, zero को छोड़ के everywhere the function is differentiable, तो भाई ये तो करेक्ट है। अब आते हैं थर्ड ऑप्शन पे, ध्यान से देखिएगा, वो हालाँकि उसमें जीरो है, जीरो है, बट फिर भी स्टिल ध्यान से देखो भाई, ऑल ऑफ यू ध्यान से, बहुत ध्यान से भाई, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। अगर आपने ए सेट लिया zero one one by two one by three one by four and so on, आप बस मुझे, हाँ जी बच्चे को देख के लग रहा है, देख के लग ही रहा है जैसे बोला गया वो भी कि भाई जीरो पे फंक्शन को प्रॉब्लम है और जीरो तो सेट में है तो कॉन्टिन्यूस नहीं होना चाहिए। अरे ठहरो भाई, जीरो के अलावा क्या है वो तो देखो, मतलब इस पूरे सेट के ऊपर फंक्शन एक्चुअल में होगा क्या, आप मेरे को ये बताइए। What is f zero? F zero तो जीरो दिया हुआ है। अच्छा व्हाट इज एफ वन? जरा जरा एक्स की जगह वन रख, ओहो साइन पाई, भाई साहब ये क्वेश्चन है, ब्लंडर है, साइन पाई तो जीरो होता है, ये क्या हो रहा है भाई? What is f at one by two? बोलो बोलो, ये तो साइन टू पाई हो गया। Can you believe this? I am asking can you believe this? ये फंक्शन तो इस सेट के सारे पॉइंट्स पे जीरो आ रहा है, तो ये तो इस सेट के ऊपर कांस्टेंट हो गया। Every constant function is continuous, can you believe this? तो वो जो पोर्शन दिख रहा था ना वो चला गया बेटा, ये कॉन्टिन्यूअस है नंबर थ्री के ऊपर कॉन्टिन्यूअस, देख लो पूरा का पूरा फंक्शन इस सेट पे जीरो हो जाएगा। यहाँ एफ आपका जीरो है और जीरो है तो भैया कॉन्टिन्यूअस भी है, किसी भी पॉइंट पे लिमिट देख लीजिए, एफ सी देख लीजिए यहाँ। ऐसे ही फोर्थ पॉइंट पे ये समझ ही गए बात, बस ऐसे ही करना होता है एनालिसिस। फोर्थ पॉइंट, मान लीजिए आपने सेट लिया मेरे बेटा one by two power n where n belongs to N, हाँ जी दिस विल बी One by two, then one by four, then one by eight. अब मैं आगे ज़्यादा क्या बोलूँ, वन बाई टू को इसमें डालिए साइन टू पाई, आगे क्या आएगा मेरे बेटा साइन फोर पाई, आगे साइन एट पाई। अरे तुम कोई भी पाई डालते रहो, ये तो जीरो वैल्यू दे रहा है भाई साहब। Function is again zero on this particular set, that means function is constant here, n constant है तो कॉन्टिन्यूस है। मजा आ गया। लो भाई, पहला गलत है, दूसरे में कॉन्टिन्यूस है, तीसरे में कॉन्टिन्यूस है, चौथे में कॉन्टिन्यूस है। एंड मेरे को पता है, मेरे को कमेंट्स अच्छे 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 समझ रहे हैं ना, सुनने को मिलेंगे। बेटा उल्टी सीधी बातें लिखने की बजाय थोड़ा अच्छे से मैथमेटिकल लैंग्वेज में आप इसको मतलब नकार नहीं सकते लॉजिक को, ये जिस तरह से समझाया जा रहा है, जिस तरह से बताया जा रहा है, आप कोई आज से नहीं पढ़ा रहे हैं, बहुत दिनों से पढ़ा रहे हैं, प्लीज़ तो थोड़ा समझदारी से, क्योंकि आर्ग्यूमेंट तो होते ही हैं कि नहीं नहीं ऐसा कैसे हो गया, ये ये, खूब सोच समझ लीजिए फिर जाके कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट थिंग, जीरो पे कॉन्टिन्यूस हालांकि वैसे नहीं था, लेकिन इ-, इधर जीरो इन्वॉल्व होके भी, होके भी परेशान नहीं कर रहा। नेक्स्ट थिंग, हाँ जी, probably the last question for today, group theory का क्वेश्चन है। यस, हर उस टीचर को बहुत खुशी, खुशी हो रही होगी आज जो ऑथेंटिकली चीज़ों को कराता है, ढंग से कराता है। बेटा सबको आदत लगी हुई है लगभग बच्चों को कि एंट्रेंस एग्जाम है, एंट्रेंस एग्जाम है, तो ज़रा शॉर्टकट्स देख लें या फॉर्मूलेज देख लें। जैसे फॉर एग्जांपल ग्रुप थ्योरी पढ़ते वक्त बच्चे के दिमाग में number of group homomorphisms from Z M to Z N, हाँ जी ताना मार रहा हूँ, number of group, group homomorphisms from Z M to Z N is given by G C D M N. कुछ नहीं पता कहाँ से आया है, कभी एग्जामिन ही नहीं किया कि सच में ये होता भी है नहीं होता, बस उठा के फॉर्मूला लिख देंगे। तो ऐसे पढ़ने वाले कहीं कुछ कर ही नहीं सकते। बाई चांस मान लीजिए फार्मूला बेस्ड एग्जाम आ गया, आपका एग्जाम क्लियर भी हो गया, वहाँ जाके करोगे क्या भाई, जहाँ सिलेक्शन लोगे वहाँ भी ऐसे ही पढ़ाओगे हवा हवा में सब। मैंने बोला हर उस टीचर को आज इस एग्ज़ाम का क्वेश्चन देख के, ये क्वेश्चन देख के बड़ी खुशी हो रही होगी जो अच्छे से पढ़ाता है। बेटा ये तो बेसिक रिजल्ट्स हैं ग्रुप होमोमॉर्फिज्म्स के, और वो बच्चे करते ही नहीं, नहीं करते। देखिए मैं एक एक कराऊंगा आपको भी। पहले अबेलियन वाला देखिए, अबेलियन वाला करने से पहले भी बेटा सर्जेक्टिव का मतलब होता है ऑन टू, और ऑन टू का मतलब होता है रेंज और कोडोमेन बराबर हो गया, यानी this is your G one and this is your G two and this is your phi, phi is given to be onto, तो इसका जो पूरा का पूरा रेंज है यानी फाई जी वन जो है मेरे बेटा वो जी टू के बराबर है, ये गिवन है आपको, और होमो तो गिवन ही है। तो पहले सबसे पहले हम आपको कराएंगे ये अबेलियन वाला पार्ट। बेटा अगर जी वन अबेलियन है तो क्या जी टू भी अबेलियन होगा? Let us try, let us try. लो यहाँ ले लो आप Y one and Y two ले लीजिए। अगर ये अबेलियन है तो Y one Y two Y two Y one के बराबर आना चाहिए। Suppose Y one and Y two belongs to G two. Mapping आपका ऑन टू दिया हुआ है, well you know, तो that means y one comma y two belong करेगा मेरे बेटा फाई ऑफ जी वन में। That means y one should look to be phi of x one and y, y2 should also look to be phi of x2, where x1 and x2 कहाँ से आएगा, डोंट टेल मी। अब ऐसी चीज़ें भी बच्चा नहीं करेगा तो कहाँ जाएगा? हम तो भैया कान पकड़ पकड़ के पढ़ाते हैं, हाँ ज़बरदस्ती, बिल्कुल। अब ज़रा देखिए क्या मज़ेदार स्टेप्स आएंगे मेरे बेटा। Phi one phi two, eh, sorry, y one y two is phi x one multiplied with या combined with phi x two, which is same as phi of x one x two being a homomorphism. But wait, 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 phi of x one x two को मेरे बेटा क्या आप phi x two x one लिख सकते हैं? Why not? अरे भाई जी वन तो अबिलियन दे रखा है ना, ये देखो तो सही, जब ये अबिलियन है तो एक्स वन एक्स टू और एक्स टू एक्स वन तो बराबर होंगे। बहुत बढ़िया। तो मेरे प्यारे प्यारे बेटा, अगेन मैं नीचे आ गया हूँ, एक लाइन और लिखूंगा। तो बेटा ये हो गया five x two five x one और ये लास्ट में हो गया वाई टू वाई वन। कमाल हो गया, वाई वन वाई टू ये जो है ये आपका वाई टू वाई वन, यानी यहाँ के सारे एलिमेंट्स आपस में कम्यूट कर रहे हैं। तो इसका अबिलियन, अबिलियन होना इम्प्लाइज इसका अबिलियन होना। सेकंड करेक्ट है। जिन्होंने ठीक से पढ़ा उनको तो तालियां बजानी चाहिए, क्या जबरदस्त क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्लास में ग्रुप थ्योरी के और अच्छे क्वेश्चंस दिखाएंगे आपको। चलिए सेकंड पार्ट इज डन। अब आते हैं पहले वाले पार्ट पे। क्या साइक्लिक होने से साइक्लिक हो जाता है? मैं बस आपको पिक्चर ही दिखाऊंगा, प्रूफ तो नहीं दूंगा। देखो हो जाता है, बट कैसे होगा? साइक्लिक का मतलब जनरेटर्स के साथ आपको प्ले करना है। देखो बच्चे, ये आपका फाई है, ये आपका जी वन है, ये आपका जी टू है। मान लीजिए, आप तो सब कुछ वैसे भी मान लेते हैं, G one is cyclic. G one is cyclic का मतलब G one is of the type bracket है। बेटा अगर ये ब्रैकेट है तो it will involve powers of A. So this is E, this is A, this is A square. Sir negative powers, अरे मेरे प्यारे प्यारे बेटा नेगेटिव पावर्स आएंगी, पिक्चर क्यों खराब करें। अब आप बताओ, ई है तो ई डैश है या फाई ई कह सकते हैं ग्रुप में। हाँ जी, ए है तो फाई ए है, फिर अगला फाई ए स्क्वायर है, फिर अगला फाई ए क्यूब है। हाँ जी सर ये तो है, लेकिन इससे मिला क्या? इससे ये मिलेगा माय डियर कि phi of A square can be written as phi A का होल स्क्वायर। मना कर दो अगर ढंग से नहीं पढ़ा तो, क्योंकि आजकल तो इंटरनेट के ज़माने में सबको उल्टे सीधे कमेंट्स करने में मज़ा आता है। अब आप बताइए ज़रा practically, if every element of G one is some power of A, then every element of G two is some power of, किसका पावर दिख रहा है? फाई ए का। This is phi A power one, this is phi A power two, this is phi A power three, और ये नेगेटिव में भी हो जाएगा। बहुत बढ़िया जी। तो क्या आप बताओ ज़रा, कोई रोक सकता है भला इसको? हो गया ना। अगर जी वन का जनरेटर ए है तो जी टू का जनरेटर फाई है। You can see, you can prove it as well, आराम से प्रूव हो जाएगा। चलिए, तो पहले वाला भी करेक्ट है भाई, कमाल हो गया। मतलब इतनी खुशी हुई ना ये क्वेश्चन बच्चों के उससे सुन के कि सर ये चीज़ें हमने की हुई थी, मज़ा आ गया। कराया है भैया, पढ़ाया है, ऐसे थोड़ा ना कह रहा हूँ। नेक्स्ट, हाँ जी, बात के दोनों सब ग्रुप से सब ग्रुप बनेगा क्या? एग्जामिन कर लीजिए ना, काहे परेशान हो रहे इतना। ये जी वन है, ये जी टू है, ये फाइव है, बिल्कुल बनेगा। Image of a sub group sub group होता है, मैंने क्लास में कराया, मैं डायरेक्टली रिजल्ट बोल के छोड़ नहीं सकता भैया, मैं उतना इंटेलिजेंट तो नहीं हूँ। डायरेक्ट रिजल्ट लिखा होता है, बोल रहे होते हैं इंटरनेट पे, किसी के लिए क्या कमेंट किया जाए, अपना काम करो। हाँ जी, ये एच है जो कि सब ग्रुप है जी वन का, जी वन का। अब फाइव एच लीजिए और बताइए कि सब ग्रुप होगा या नहीं होगा। अभी देख लेते हैं मेरे बेटा, अगर Y one Y two phi H में है, फाइव एच में, तो Y one phi of H one हो जाएगा, Y two phi of H two हो जाएगा। हाँ जी, what is Y one Y two inverse? Five minutes, five minutes. This is phi of H one phi of H two whole inverse. तो मेरे प्यारे प्यारे बेटा ये बन जाएगा ultimately phi of H one phi of H two inverse, this is phi of H one H two inverse, है ना। और ये पूरा का पूरा बिलोंग करेगा फाई ऑफ एच में। वही दम हो तो मना कर दो। ये एच आईज जो हैं यानी एच वन और एच टू जो है वो एच हैं। कितना प्यारा सुंदर प्रूफ है। And because H one H two H में एच सब ग्रुप है तो ये पूरा क्वांटिटी भी एच में चला जाएगा, आराम से हो गया, तो कमाल ही हो गया भाई। इमेज ऑफ सब ग्रुप है सब ग्रुप, क्या करें भाई, पढ़ा हुआ है तो माँ की होगा। लास्ट में नॉर्मल सब ग्रुप में दुविधा है बच्चों को, कोई बात नहीं, शंका दुविधा में नहीं रहने देंगे आपको, बाहर निकलिए, आइए अभी कराते हैं। देखो भैया, सब ग्रुप वाला पार्ट तो वैसे ही हो जाएगा जैसे अभी कराया था आपको। अब नॉर्मेलिटी अगर आपने किया है तो आपको पता होना चाहिए कि नॉर्मेलिटी में क्या चीज़ चाहिए। मेरे बेटा ये एन नॉर्मल दिया हुआ है और जो इसका इमेज आएगा, इसका इमेज फाई ऑफ एन, उसके लिए आपको नॉर्मेलिटी एग्जामिन करना है। जिन्होंने नॉर्मल सब ग्रुप ढंग से पढ़ा है, दोनों नॉर्मेलिटी के लिए भी पहले सब ग्रुप होना चाहिए ना। तो अगर आपको यस, अगर आप लोगों को नॉर्मल शो करना है तो पहले बेटा सब ग्रुप शो करना पड़ेगा। सब ग्रुप तो थर्ड पार्ट की तरह ही आ जाएगा भाई, ये नॉर्मल है तो सब ग्रुप है, तो इसका इमेज भी सब ग्रुप है। अब सिर्फ स्ट्रेट अवे नॉर्मेलिटी पे जंप लगाते हैं खुद पे। आइए, नॉर्मेलिटी के लिए जी एन जी इनवर्स, मतलब, मतलब ये कि यहाँ से एक एलिमेंट लीजिए आप वाई, यहाँ से एक एलिमेंट लीजिए पी। अगर आपने Y P Y inverse phi N में दिखा दिया तो मज़ा आ जाएगा। आओ ज़रा, Y belongs to G, G two है ना, जी टू, P belongs to phi n. हम नॉर्मेलिटी करने जा रहे हैं। Yes, to show y p y inverse belong करेगा किसमें मेरे बेटा, फाई एन में। हाँ जी, y अगर जी टू में है और ये मैपिंग आपका ऑन टू है, ऑन टू है बेटा, y के पास प्री में जाएगा, बिल्कुल आएगा, तो y is equal to phi x for some x belongs to G one, ये तो हो गया। दूसरा, p अगर फाई एन में है, फाई एन में, तो p should look, look to be, uh, p is equal to phi of small n for some n belongs to n। बस सब कुछ खत्म ही हुआ समझो। आओ, therefore what is y p y inverse? हाँ जी, y के प्लेस में phi x, p के प्लेस में phi n और इन y इनवर्स के प्लेस में phi x का inverse. You know after some number of steps क्या चीज़ के बराबर आएगा, dot dot dot, this will become phi of x n x inverse. अब ज़रा वापस आ जाइए मेरे प्यारे प्यारे बेटा, आओ इधर। X इधर है, n इधर है और कैपिटल N नॉर्मल है। अगर कैपिटल N नॉर्मल है तो x n x inverse you know किसमें बिलोंग करेगा, खत्म, proof over. So this whole thing will belong to phi of capital N since n is normal in G1 given. अब बोलिए ज़रा, कमाल हो गया भाई, सब ग्रुप तो सब ग्रुप, ये तो नॉर्मल भी आ गया। हम्म, क्लियर हो गया आप लोगों को? मज़ेदार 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 प्रूफ। सो बेटा चारों पार्ट्स ही इसके करेक्ट हैं। इस बार ग्रुप थ्योरी के क्वेश्चंस काफ़ी सारे आए थे और बहुत आसान आए थे। बच्चा मॉडर्न अलजेब्रा ग्रुप थ्योरी के साथ ही शुरू करता है तो उसको तो मज़ा आ रहा होगा पेपर देख के और करके। नेक्स्ट क्लास में अगेन रियल एनालिसिस के कुछ क्वेश्चंस हैं, लीनियर के कुछ क्वेश्चंस हैं, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के भी करा देंगे आपको, और ग्रुप थ्योरी के तो डेफिनेटली आएंगे ही आएंगे हर बार। तो, अ, वेट फॉर सेकंड पार्ट, अभी पहला पार्ट एंजॉय कीजिए। एंड अगर इसमें कुछ आपको मिस्टेक लगती है तो आप पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं आप लोग कि सर ये, ये चीज़ नहीं थी या ऐसे नहीं था। मैंने अपनी तरफ से इसको ठीक करने की पूरी पूरी कोशिश की कि कोई गलत चीज़ ना जाए। फिर भी अगर कुछ ऐसा हो गया तो यू आर वेलकम बताने के लिए। Thank you, thank you.